कैसे हैं आप सब उमीद करते हूं आप सब खरीयत से होंगे आज मैं बनाने लगी हूँ एक लैस मायोनीज के लिए मुझे चाहिए शुकर नमक यहां पर मेरे पास सिर्का और साथ मैंने लिया है ठंडा दूद जोके मैंने फ्रीजर में रखा हुआ था आपने बिल्कुल ठंडा दूद लेना है और साथ में मेरे पास है कुकिंग आयल सबसे पहले मैं इसमे लोगी यह दूद और ौठ मने यहां पर लिया है 100 ml वो में इसमें आट कर दूँगी यह आट करने के बाद मेरे पास जो विνεगर है सिर्का वो मेरे पास है 2 टेपलिंपून वो में इसमें टाल दूदी वॉसाथ में नमक मैं लोगी हाफ टेबल स्पून और साथ में शुगर में लोंगी वन टेबल स्पून ये लेने के बाद मैं बन करके ब्लैंड करूंगी कुकिंग आयल में ले रही हूं 200 ml दूद मैंने इसी से मेजर किया था इसी में ही मैंने कुकिंग आयल लिया है और साथ थोड़ा थोड़ा करके मैंने इसमें डालना है अब स्टार्ट करते हैं करते हैं बंजाने का इससी में स्टार्ट थोड़ा करते हैं और और आयल वे तो वे उड़ितों कि वे लेड़ा-वा बस्तार्ट करते हैं पर जो तोड़ा चा कुकिंग गड़ रहेंगे वह मैं इसमें टालेंगे पंद्रे से बीस सेकेंड चलाने के बाद मैं इसको चेक करूंगी मायोलीज हो गई है मेरे पास रेड़ी इतने ठीक हमारे पास काफी है इससे ज्यादा हमने नहीं करनी इसको मैं कर देती हूं साइट पर अब इसमें करते हैं चक मायोलीज बहुत ही जबरदास बननी है इसको टेक्स्चर चक करेंगे इसमें मैंने 100 ml जो है दूद लिया है और 200 ml जो है मैंने कुकिंग आयल लिया है तो उससे हमारे पास यह मायोनीज हो गई है रेडी बहुत ही जबरदास बनी है आप लोग भी जरूर ट्राय करें इसको बहुत ही कम इंग्रीटियंट्स में मेरे पास एक पूरे का पूरा पाउल हो गया मायोनीज का रेडी आप लोग भी असानी से इसको घर पे बना सकते हैं अगर आप लोगों को यह रेस्पी अच्छी लग गया तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें कर दो